ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज वागड़ के दौरे पर रहे, जहां सागवाड़ा पहुंचने पर हेलीपैड पर गहलोत का जोरदार स्वागत किया गया। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर C P Joshi के साथ पहुंचे मुख्यमंत्री का हेलीपैड पर प्रभारी मंत्री राजेंद्र यादव, विधायक महेंद्रजीत सिंह मालविया समेत कई नेताओं ने स्वागत किया। इसके बाद CM अशोक गहलोत और स्पीकर C P Joshi जैन समाज के गर्ल्स हॉस्टल का शिलान्यास करने पहुंचे, जहां जैन समाज की तरफ से स्वागत किया गया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने आचार्य सुनील सागर जी की जीवनी का मुख्यमंत्री ने विमोचन भी किया। इस दौरान समारोह को संबोधित करते हुए गहलोत ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा और कहा कि इस वक्त देश में हिंसा और भय का माहौल है।
और आपने जिम्मेवारी सौंपी हम लोगों को, तो हमारी जिम्मेवारी है कि हम संवेदनशील, पारदर्शी और जवाबदेह प्रशासन के साथ में शासन करें, सबका कल्याण हो, विकास हो, राजस्थान आगे बढ़े। और मुझे खुशी है कि जब महानरेगा आया था तो C P Joshi साहब तो केंद्रीय मंत्री थे और यू पी ए गवर्नमेंट के वक्त में वो काम कर दिया एक कमाल के रूप में। पहले अकाल सूखे में बहुत तकलीफ पाते थे हमारे लोग, बांसवाड़ा डूंगरपुर में भी बहुत तकलीफ होती थी। और जहाँ से मैं आता हूँ जोधपुर से, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, सब जगह तकलीफ आती थी। अकाल पड़ा नहीं और चिंता लगती थी अब रोजगार कहाँ से लेंगे, गायों कैसे बचाएंगे, चारा कहाँ से आएगा, पीने का पानी मनुष्यों के लिए भी और पशुओं के लिए कहाँ से आएगा, ये तकलीफ होती थी। जब से नरेगा आया है, पार्लियामेंट में कानून बना के डॉक्टर मनमोहन सिंह जी और सोनिया गांधी जी ने दिया, उसके बाद में इतना आराम हो गया कि बिना अकाल के भी कोई चाहे तो सौ दिन का रोजगार ले सकता है। एक सुख शांति हो गई। आपके डूंगरपुर बांसवाड़ा में तो डेढ़ डेढ़ लाख लोग लगे काम में। ये महेंद्र मालवीय जी, ये भगोरिया जी बैठे हुए हैं, ये प्रमुख भी रहे हैं। डेढ़ डेढ़ दो दो लाख लोग किसे कहते हैं? तो एक प्रकार से पूरा ध्यान रखा गया सब इलाकों का। इस प्रकार से शासन करने की मंशा रही हमेशा।
लोकतंत्र का मतलब होता है कि राजनीतिक पार्टियां विचारधारा के आधार पर जनता के बीच में जाए। हमारी पार्टी की विचारधारा ये, दूसरी पार्टी की विचारधारा ये, और लोग विचारधारा के आधार पर वोट दें, यही लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है। आजादी के समय में जिन लोगों ने इस देश को आगे बढ़ाने की कल्पना की, उन्होंने सोच समझकर इस देश में संसदीय लोकतंत्र को अपनाया है। संसदीय लोकतंत्र का मतलब है अलग अलग विचारधारा के लोग, अलग अलग धर्म को मानने वाले लोग, अलग अलग धर्म को पूजा करने वाले लोग अपने अपने बात की अभिव्यक्ति करेंगे मतदान के माध्यम से, और जिस पार्टी का शासन होगा वो संवैधानिक व्यवस्था के अंतर्गत, शासन तो किसी का भी हो सकता है, बहुमत किसी का भी हो सकता है, लेकिन संविधान में जो बातें लिखी हुई है उस संविधान के अंदर।